This video is sponsored by Neeraj Publication. June दो हज़ार तेईस टर्म एंड एग्जाम की प्रिपरेशन करने के लिए IGNOU के स्टूडेंट को नीरज पब्लिकेशन की तरफ से एक स्पेशल ऑफर दिया जा रहा है, जिसमें अगर आप IGNOU का गाइड बुक पाँच सौ से ज़्यादा का परचेज करते हो तो आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप पेमेंट पेज पे अगर एक स्पेशल प्रोमो कोड यूज करते हो A H two zero two two तो आपको अलग से एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। उसके लिए आपको नीरज पब्लिकेशन का official website Neeraj books dot com से ऑर्डर करना होगा। परचेज करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप लोग इस ऑफर का डेफिनेटली फायदा उठा सकते हैं। Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो IGNOU ने आज दो बहुत अनएक्सपेक्टेड डिसीजन लिया है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। A H helpline channel पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। देखो, जो पहला अनएक्सपेक्टेड डिसीजन था IGNOU की तरफ से वो है ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट का एग्जाम को पोस्टपोन करने को लेकर। IGNOU ने ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट के लिए आज ही ये नोटिफिकेशन रिलीज किया है, जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस नोटिफिकेशन में क्या बोला गया है, the term examination in online mode for the course of online program of the university schedule on seventh April stand postpone to twenty one April, the session and time will remain the same. And यहाँ पे रजिस्ट्रार वीवी नेगी का साइन है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट का दिसंबर दो हज़ार बाईस टर्म एंड एग्जाम पांच अप्रैल से बीस अप्रैल के बीच में कंडक्ट करवाया जाने वाला है और स्टार्ट हो भी गया है एग्जाम ऑलरेडी। उसमें से सात अप्रैल को जो एग्जाम था उस एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया क्योंकि उस दिन गुड फ्राइडे हो रहा है एंड IGNOU ने उस दिन एग्जाम को शेड्यूल रखा था, इसलिए सात अप्रैल को जो भी पेपर होने वाले थे वो पेपर को पोस्टपोन करके इक्कीस अप्रैल में शिफ्ट कर दिया गया। यानी कि बीस अप्रैल को एग्जाम खत्म हो रहा है, उसके बाद इक्कीस अप्रैल को एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। ये सभी पेपर का that is M G P three, M S D fourteen, eco one, B L I one three, M J M twenty और यहाँ पे जितने भी पेपर दिए हुए हैं इन सब का एग्जाम इक्कीस अप्रैल को होगा। सात अप्रैल का जो एग्जाम है उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। यहाँ पे सिर्फ ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट का बात कहा जा रहा है, ठीक है। तो ये पोस्टपोनमेंट का नोटिस नोटिफिकेशन आया है जिसका एक्सपेक्टेशन नहीं था। और दूसरा जो अनएक्सपेक्टेड डिसीजन है IGNOU की तरफ से वो है एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के लास्ट डेट को लेकर। IGNOU ने जून दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम के लिए एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का last date without any late fine पंद्रह अप्रैल तक एक्सटेंड कर दिया है, जो कि पहले पांच अप्रैल तक रखा गया था। जब IGNOU ने एग्जाम फॉर्म का पोर्टल स्टार्ट किया था तो उस वक्त का आप लोग स्क्रीनशॉट देख सकते हो। उस वक्त IGNOU ने जून दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम के लिए एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट पांच अप्रैल तक रखा था without any late fine and उसके बाद से आपको पांच सौ रुपया का लेट फाइन देना होता, यानी कि छह अप्रैल से लेकर पच्चीस अप्रैल तक। लेकिन ये आप लोग के लिए बहुत राहत की बात है क्योंकि IGNOU ने विदाउट एनी लेट फाइन पंद्रह अप्रैल तक शाम छह बजे के लिए एक्सटेंड कर दिया है एंड सोलह अप्रैल के बाद से अगर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप करते हो तब आपको पांच सौ रुपए का लेट फाइन देना पड़ेगा, यानी कि दस दिन का आप लोग को यहाँ पे भी छूट मिला है। सो जो भी स्टूडेंट ने एग्जाम फॉर्म फिलअप नहीं किया था किसी भी कारणवश, तो वो लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप अभी भी कर सकते हैं without any late fine. And ये एक्सटेंशन का प्रोबेबल रीजन यही हो सकता है कि आप लोगों ने देखा होगा कि बीच में बहुत बार एग्जाम फॉर्म का जो सर्वर है उसको मेंटेनेंस के लिए डाउन कर दिया जा रहा था, जिसकी वजह से student exam form fill up नहीं कर पा रहे थे, पोर्टल में भी प्रॉब्लम था, पेमेंट में भी प्रॉब्लम हो रहा था। इन्हीं सभी चीजों को देखते हुए IGNOU ने एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट को विदाउट एनी लेट फाइन पंद्रह अप्रैल तक एक्सटेंड कर दिया, लेकिन पंद्रह अप्रैल को शाम छह बजे तक। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा क्योंकि बहुत स्टूडेंट ये सोचते हैं कि हाँ पंद्रह अप्रैल लास्ट डेट है तो रात को बारह बजे तक होगा, लेकिन नहीं, अब ये शाम छह बजे तक ही लास्ट डेट होगा पंद्रह अप्रैल को, ठीक है। एंड यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज बोल दूं कि ये जो पांच सौ रुपए का लेट फाइन लगेगा ये आप लोग को पर कोर्स के ऊपर नहीं लगेगा, पूरा जितना बिल होगा उसमें पांच सौ रुपया ऐड होगा, ठीक है। तो इस चीज का आप लोग याद रखिएगा। एग्जाम फॉर्म फिलअप करने के टाइम पे कोई भी I mean problem आप लोग फेस करते हो तो आप लोग ये वीडियो को देख सकते हैं, इसमें मैंने डिटेल में बताया हुआ है कि किस तरीके से online exam form fill up करना है। एंड कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट को प्रमोशन ऑफर किया गया था जुलाई दो हज़ार उन्नीस बैच, जुलाई दो हज़ार बीस बैच के स्टूडेंट के लिए, वो लोग भी एक गलती कर रहे हैं जिसके ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया हुआ था, तो आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। And exam form fill up करने का जो लास्ट डेट एक्सटेंड किया गया उसका एक और बड़ा रीजन है रिवैल्यूएशन रिजल्ट के डिक्लेयर ना होने का, ठीक है। Revaluation result and term and exam result अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट का पेंडिंग है, तो वो लोग को और थोड़ा सा टाइम मिल गया ये देखने के लिए कि हमारा I mean result में क्या आ रहा है, यानी कि पास हो रहे हैं या I mean back लग रहा है, ठीक है। तो आप लोग देख लेना एंड पंद्रह अप्रैल से पहले ही कोशिश करना कि एग्जाम फॉर्म फिलअप कर देने का, क्योंकि मैं देख रहा था कि सभी स्टूडेंट आज ही के दिन फॉर्म फिलअप कर रहे थे, तो ऐसा गलती मत करना। आप लोग जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है वो बारह तेरह अप्रैल तक देखेंगे, अगर रिजल्ट डिक्लेयर हो जा रहा है तो ठीक है, अदरवाइज आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये दो अनएक्सपेक्टेड डिसीजन था IGNOU की तरफ से। पहला, ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट का I mean exam को पोस्टपोन करना, सात अप्रैल के को पोस्टपोन करके इक्कीस अप्रैल को कर देना, एंड दूसरा एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का last date without any late fine extend करना। इन्हीं सभी के बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप A H helpline channel पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.